Om Shanti. आज 8 मई 2017 प्यारे शिव बाबा के उन मधुर महावाक्यों पर जिनका हमने श्रवण अपनी प्रातः क्लास में किया, अब हम उस पर ही मनन और चिंतन करेंगे। बाबा ने हम सबको संगम युग पर परिवार बना करके दिया है। हर परिवार की मर्यादा होती है, हर परिवार की कुछ मूल्य होते हैं, हर परिवार में कुछ बड़ों से उपलब्ध विरासत होती है। प्यारे बाबा ने आज हम बच्चों को इन सब बातों का एहसास कराया है। हम शिव बाबा की फैमिली के हैं, ये बात ही कितने नशे की है। तो बाबा कहते हैं, बच्चे तुम्हारी फैमिली का हेड परमात्मा स्वयं तो ईश्वरीय फैमिली के हो। ईश्वरीय फैमिली का लॉ है भाई भाई हो रहना, ब्राह्मण कुल का लॉ है भाई बहन हो रहना, इसलिए विकार की दृष्टि हो नहीं सकती। इसमें बाबा ने दो परिवार बताए, एक का ईश्वरी फैमिली और दूसरे में कहा ब्राह्मण फैमिली। ईश्वरी फैमिली के रूप से भाई भाई और ब्राह्मण फैमिली के रूप से भाई बहन।
संगम युग पर यानी जब कलयुग का अंत आता है, सतयुग आने से पहले परमपिता परमात्मा अवतरित होते हैं और वो कहते हैं मैं तो निराकार परमात्मा हूँ, तो आप सारी दुनिया की आत्माएं निराकार रूप में मेरी संतान है। लेकिन जो आत्माएं निराकार रूप में ब्रह्मा जी के द्वारा मेरी शारीरिक रूप से भी अडॉप्टेड संतान बनती हैं, उनको मैं ईश्वरी परिवार कहता हूँ, क्योंकि उनको ही परमात्मा ज्ञान देते हैं। दूसरा है ब्रह्मा बाबा, उनको भी परमात्मा अडॉप्ट करते हैं, क्योंकि परमात्मा को अपना शरीर नहीं है, तो भगवान में वाच करने के लिए वह कलयुग के अंत में साधारण मनुष्य तन में प्रवेश करके अवतरित होते हैं और उसका नाम वो ब्रह्मा रखते हैं। अब ब्रह्मा के द्वारा जो आत्माएं अडॉप्ट होती हैं, यानी ब्राह्मण परिवार बनती हैं, तो दो परिवार हो गए, ईश्वरी परिवार। तो आत्मा आत्मा के नाते से तो भाई भाई हुए, ईश्वरी परिवार। अब ब्राह्मण जो बने वो शरीरधारी थे, तो शरीरधारी नाते से पुरुष स्त्री थे, तो भाई बहन हुए।
हम्म।
तो इसके अलावा तो कोई नाता है नहीं। इसलिए ब्रह्मा की संतान ब्राह्मण यानी भाई बहन, और परमात्मा की संतान आत्माएं यानी भाई भाई। तो भाई भाई और भाई बहन में विकार का नाता तो होता ही नहीं। इसलिए बाबा कहते हैं कि मैं विकारों से आपको छुड़ाने के लिए और वास्तविक स्वाभाविक रूप से भी ये नाता तुम्हारा इस समय तुम्हें पक्का कराता हूँ।
हम्म। फिर बाबा ने हम बच्चों को बताया कि सारे ही युगों में सबसे इम्पोर्टेंट युग संगम युग है।
हम्म।
और संगम युग को बाबा कहते हैं ये कल्याणकारी युग है, इसमें कदापि अकल्याण नहीं हो सकता।
हाँ।
उसके पीछे लॉजिक भी बहुत है।
हम्म।
आंसर में आज बाबा ने कहा है ये कल्याणकारी क्यों है? क्योंकि इस समय बाप अपने लाडले बच्चों को सम्मुख देखते हैं। बाप टीचर सदगुरु का पार्ट भी अभी बचता है। कल्याणकारी समय है जब तुम बच्चे बाप की न्यारी मत जो नर्क को स्वर्ग बनाने की है, सदगति देने की है, उस श्रीमत को जानते हो और उस पर चलते हो।
हाँ, बाबा ने कहा कि दुनिया के अंदर भी तीन ऐसे रिश्ते हैं जिनसे कुछ प्राप्ति होती है।
हम्म।
एक तो पिता का, पिता के रूप से हर बच्चे को कुछ ना कुछ इनहेरिटेंस मिलता है। दूसरा टीचर का, जो पढ़ाई पढ़ा करके लायक बनाता है। और तीसरा सतगुरु का, जिसके पास लोग शांति के लिए, प्राप्ति के लिए जाते हैं। तो भगवान कहते हैं कितना कल्याणकारी युग है कि स्वयं परमात्मा आकर के तुम आत्माओं के पिता रूप से ज्ञान देते हैं, वर्षा देते हैं, सतयुग की जाने की राह बताते हैं, शिक्षक के रूप से तुमको एजुकेट करते हैं, जो ज्ञान दिया उसको कैसे धारण करना है, उसमें डिटेल आती है, सृष्टि की आज से लेकर अंत तक कैसे तुम चक्कर में आते हो, कैसे अब उससे छूटना है, योग का ज्ञान देते हैं। और सतगुरु के रूप से भगवान कहता है कि तुम्हारी गति सदगति करते हैं, क्योंकि आत्मा पर पिछले बहुत जन्मों का बोझ चढ़ा होता है, उससे चुकतू करते हैं और मुक्ति धाम में ले जाते हैं। इसलिए बाबा कहते हैं युग ही कल्याणकारी है। वैसे भी कहा जाता है कि चढ़ती कला सबका भला, तो बाकी युग तो गिरती कला के हैं, भले सतयुग है तो भी धीरे धीरे त्रेता आ जाएगा, फिर द्वापर आ जाएगा। केवल कलयुग के बाद ही सतयुग आता है, तो समय का भी प्रभाव होता है। इसलिए बाबा कहते हैं समय भी कल्याणकारी है, तुम्हारा पिता भी कल्याणकारी है, और तीन कर्तव्य से जो तुम उनसे प्राप्ति करते हो वो भी कल्याणकारी है।
और एक ये भी बात है ना कि संगम के बाद सतयुग आता है, कलयुग तो आ नहीं सकता, तो जो कुछ कदम हमारे उठेंगे वो सतयुग की ओर ही उठने हैं।
हाँ। हाँ। हाँ, चढ़ती कला।
फिर बाबा कहते हैं तुम्हारा संन्यास सतो प्रधान संन्यास है। क्यों बाबा कहता है सतो प्रधान संन्यास है? क्योंकि इस समय तुम पुरानी दुनिया को भूलते हो, बाप और वर्षे को याद करते हो, पवित्र बनते हो, परहेज रखते हो, जिससे देवता बन जाते हो। उनका संन्यास हद का है, बेहद का नहीं।
अब देखिए दुनिया में भी संन्यास करते हैं, दुख से छूटने के लिए, विकारों से, भोगी जीवन से छूटने के लिए, लेकिन वो इसी दुनिया में एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं, घर गृहस्थ छोड़ देते हैं और लिमिटेड संन्यास है, फिर भी वो दुनिया तो नहीं छोड़ पाते, ना ही उनके पुराने हिसाब किताब चुकते होते हैं। जब कलयुग चल रहा है तो कलयुग में ही उनका पुनर्जन्म भी होगा। भगवान कहते हैं मैं तुम्हारा संन्यास कराता हूँ पुरानी दुनिया से। टोटली बताते हैं कि पुरानी दुनिया ख़त्म होने वाली है, बुद्धि से उसका संन्यास कर लो, उसको भूल जाओ और नई दुनिया सतयुग जो आने वाला है उसके संस्कार धारण करो। इसलिए आपका संन्यास जो है वो कल्याणकारी है, सतो प्रधान है।
फिर गीत बजा है भोलेनाथ से निराला। तो बाबा ने आज हम बच्चों को जो डायरेक्शन दिया कि देह के सब संबंध छोड़ अशरीरी बनो, अपने को आत्मा समझते हो? बाबा पूछते हैं। अपने को कोई परमात्मा तो नहीं समझते? शायद बाबा के आगे आज नए बच्चे बैठे हुए हैं, गाते भी हैं। बाबा कहते पाप आत्मा, पुण्य आत्मा, महान आत्मा, महान परमात्मा नहीं कहा जाता। आत्मा पवित्र होती तो शरीर भी पवित्र होता है। दो बातें बाबा ने इस पॉइंट में कही हैं। तो आत्मा आत्मा ही रहती है, परमात्मा परमात्मा ही रहते हैं। और दूसरा बाबा ने कहा जैसी आत्मा होती है वैसा शरीर होता है।
अब देखिए दुनिया के अंदर आत्मा सो परमात्मा भी कह देते हैं, कई जगह लिखा होता है आत्मा ही परमात्मा है। अब कई ऐसे भी मनुष्य हैं जो स्वयं को ही परमात्मा मानते हैं इसी आधार पर, और शिवो हम कहते हैं कि शिवो हम का मतलब है मैं परमात्मा हूँ। तो बाबा ने बताया नहीं, आत्मा जो है आत्मा ही रहती है, उसकी स्टेजेस हैं। पुण्य आत्मा बन जाती है, श्रेष्ठ आत्मा बन जाती है, देवात्मा बन जाती है, या फिर अगर विक्रम करती है तो पाप आत्मा बन जाती है, दुष्ट आत्मा बन जाती है, रहती आत्मा ही है। तो इसलिए फिर बाबा कहता है जैसी होगी आत्मा वैसा ही उसको शरीर मिलेगा। सतयुग में अगर श्रेष्ठ आत्मा सतो प्रधान है तो देवताओं का शरीर मिलता है। कलयुग में जब आत्मा के अंदर पांच विकार आ जाते हैं तो शरीर भी तमोगुणी मिलता है, उसमें रोग शोक अकाल मृत्यु आते रहते हैं।
हम्म। बाबा ने ये कहा है कि देखो बाप आकर के नई सृष्टि रचते हैं कि सेपरेटली कोई सृष्टि नहीं रचते, परंतु उसको रेजुविनेट करते हैं। ये बात सबके समझने की, सृष्टि अनादि अविनाशी है, लेकिन उसको बाबा आकर के रेजुविनेट करते हैं, जिसकी फिर बाबा कहते हैं देखो बच्चे यादगार है, देवी देवता धर्म यादगार है, मैंने ये कर्तव्य किया उसकी यादगार सोमनाथ का मंदिर है। और उसके साथ साथ बाबा कहते हैं स्वर्ग का जो गायन है वो भी इस बात की यादगार है कि मैंने आकर के ये कर्तव्य किया था।
अब देखिए ना, जब सुनते हैं लोग परमात्मा ने नई दुनिया रची, यह कहा जाता है ब्रह्मा को रचयिता कहा जाता है, ब्रह्मा द्वारा स्थापना कहा जाता है, तो कई उसका ये अर्थ ले लेते हैं कि ये पुरानी दुनिया, ये जो कलयुग है, ये समाप्त होएगा, विनाश हो जाएगा, सब प्रलय हो जाएगा, यानी इसका कुछ नहीं बचेगा, जलमय जलमय हो जाएगी।
हम्म।
फिर परमात्मा दोबारा नई दुनिया रचेंगे। जो इस प्रकार की मान्यता वाले हैं उन्होंने फिर दिखाया है कि पीपल के पत्ते पर श्री कृष्ण सागर में आ रहे हैं तो नई दुनिया रचने के लिए। तो भगवान कहता है ऐसा नहीं है, मैं पुरानी को ही नई बनाता हूँ, नई जब पुरानी हो जाती है फिर उसको नई बनाता हूँ। और बाबा ने इसका यादगार बताया है कि सोमनाथ का मंदिर है। अब सोमनाथ परमात्मा ने आके क्या किया? फिर देवी देवताएं हैं कि देवी देवताएं कब थे, किसने रचे?
हम्म।
और इसी प्रकार से बाबा कहता है गीता में भी है कि मैं धर्म ग्लानि के समय अवतरित होकर सत्य धर्म की पुनः स्थापना करता हूँ। और फिर ये भी कहा हुआ है जब फिर धर्म ग्लानि हो जाएगी फिर मैं आके पुनः स्थापना करूँगा, यदा यदाए।
हम्म।
इससे सिद्ध होता है कि कोई दूसरी दुनिया नहीं परमात्मा रचते, इसी को पुराने से नया करते हैं।
बाबा हम बच्चों को कहते हैं बच्चे सेकंड में जीवन मुक्ति, इसका गायन है।
हम्म।
अष्टावक्र जी ने भी जब राजा जनक को दिया तो कहते ये एक सेकंड की बात है। तो सेकंड में जीवन मुक्ति का भावार्थ क्या है?
ये रियलाइजेशन की बात है। जब आत्मा को ये पता लग जाए, सचमुच रियलाइज हो तो कि मैं आत्मा हूँ, मैं इस शरीर रूपी बंधन से मुक्त हूँ, मैं इस शरीर के मालिक हूँ, मैं मालिक होकर शरीर को चलाती हूँ, इंद्रियों को ऑर्डर करती हूँ, ना कि इंद्रियों के वश होकर के मैं चलती हूँ, तो वो जीवन मुक्ति की घड़ी होती है। दुनिया में हर चीज़ देखा जाए तो सेकंड में होती है।
किसी की मृत्यु होती है, सेकंड में होती है। जब सुबह आदमी जागता है नींद से तो सेकंड में ही जागता है। तो वो जो घड़ी होती है क्रिटिकल मोमेंट जो परिवर्तन करती है, उसको कहा जाता है सेकंड में। यूँ तो बीच में समय होता है, अब रात से दिन आता है तो भी बीच में प्रभात होता है, दिन से रात आती है, फिर भी बीच में सायकाल होता है। किसी की मृत्यु होती है, उससे पहले भी कुछ क्षण होते हैं। हर पर सोता है, उससे पहले भी कुछ क्षण होते हैं जिसमें वो जाके लेटता है। लेकिन जो वो मोमेंट है तो भगवान ने यहाँ ये बताया, जब तुमको ये पक्का पता लग जाता है, टोटली शरीर से अलग हो जाते हो। जैसे अर्जुन के लिए कहा गया, उसने अंत में क्या कहा? नष्टो मोहा, स्मृति लब्धा। एक एक ही सेंटेंस की बात है। अब मेरा मोह सारा नष्ट हो गया। तो जिस सेकंड सारा मोह नष्ट हो गया, उसी सेकंड उसको स्मृति आ गई कि मैं शरीर नहीं हूँ, शरीर के सभी संबंधी शरीर से कनेक्टेड है, मैं तो आत्मा हूँ। जब आत्मा नए शरीर में जाएगी तो नए संबंधी हो जाएंगे, तो उसका मोह नष्ट हो गया ना।
इस भाव से कहा जाता है एक सेकंड में रियलाइजेशन होनी चाहिए। फिर बाबा की मुरली में आज अकाल तख्त का वर्णन आया है और बाबा कहते हैं कि अकाल तख्त तुम्हारा मस्तक है जिसमें अकाल मूर्त आत्मा रहती है। और शिव बाबा का तख्त कहाँ है? वो बाबा ने कहा परम धाम है। और बाबा कहते हैं कि तुम आत्माएं भी वहाँ रहती हो, वो तुम्हारा स्वीट होम भी है क्योंकि तुम्हारे पिता वहाँ रहते हैं। और बाबा कहते हैं वहाँ कोई इस तरीके का तख्त नहीं है, परंतु निवास स्थान को अकाल तख्त कहा गया।
अब इसमें देखिए, सिख लोग मानते हैं, सिखों का अमृतसर में एक स्थान है जिसको अकाल तख्त कहा जाता है। और कई सिख लोग, एक उनका वर्ग है जो अपने आप को अकाली कहते हैं। तो बाबा उसका अर्थ समझाते हैं, अकाली किसको कहा जाता है? जिसको काल ना खाए। शरीर को तो काल खा जाता है, यानी वो अपने आप को आत्मा मानते हैं। वैसे वो लोग अमृत छकने के बाद ही अकाली बनते हैं, वो पानी जो वहाँ के सरोवर का उसको अमृत मानते हैं। लेकिन इसका आध्यात्मिक अर्थ तो यही है कि जब भगवान हमको ज्ञान अमृत देते हैं और हमको बताते हैं तुम दे नहीं आत्मा हो तो तुम अकाल मूर्त हो गए। अब उसका तख्त कहाँ है? तो शरीर के अंदर भ्रिकुटी के बीच में कहा जाता है जहाँ आत्मा रहती है, वो अकाल तख्त है। एक लिहाज से तो ठीक है कि अकाल आत्मा का तख्त है, लेकिन शरीर तो स्वयं ही नश्वर है। एक नश्वर स्थान पर अकाल चीज़ कैसे स्थापित हो सकती है? अगले शरीर में आत्मा का दूसरा अकाल तख्त हो जाता है। तब बाबा ने कहा कि मेरा परमात्मा का और हम आत्माओं का असली पक्का परमानेंट अकाल तख्त वो है जहाँ आत्माओं का निवास था।
वो है परम धाम परलोक। तो आज बाबा ने परलोक का महत्व बताया है। उस स्थान पर परमपिता परमात्मा भी परमानेंटली उनका अकाल तख्त है। हम आत्माओं का भी परमानेंट होम वही है। होता है ना, एक होता है होम, एक होता है हाउस। आपका ओरिजिनल घर कहाँ पूछते हैं लोग, चाहे कोई व्यक्ति अमेरिका ऑस्ट्रेलिया में रह रहा हो, फिर पूछते तेरा भाई ओरिजिनल घर कहाँ है, तो कहते जी भारत है, भारत में फलाना शहर है। तो भगवान कहता है उस हिसाब से परमपिता परमात्मा और आत्माएं वहीं रहती हैं। और यहाँ तो तखत वखत की बात होती है, वहाँ तो आत्माएं ऑटोमेटिकली परम धाम में स्थित हैं, इसलिए वहाँ कोई इस प्रकार के तखत की बात नहीं, बाबा ने समझाया।
इससे कनेक्ट करते हुए बाबा ने कहा है कि देखो बच्चे, वहाँ पर सतयुग में दुख भी नहीं होता, माया भी नहीं होती, असुर भी नहीं होते। ये जो कहते हैं कि रावण भी नहीं होता जिसको आज जलाते हैं, बाबा ने कहा ये कोई परंपरा से चली आने वाली चीज़ें नहीं हैं। सुख के टाइम पे सुख होता है, दुख के टाइम पे दुख होता है, और दुख के कारण से ही रावण का जलाना आरंभ होता है।
ये बहुत समझने की बात है, क्योंकि कई मनुष्य इतने निराश हो चुके हैं और ये विद्वानों शास्त्रकारों ने उनको इतना भटका दिया है कि वो बिल्कुल ही एक प्रकार से नाउम्मीद हो गए हैं। वो उनको बताया गया कि दुख सुख शुरू से चला आ रहा है, कि ये दुख सुख का संसार है, इस संसार में दुख और सुख शुरू से चला आ रहा है, अब बढ़ गया है। इसका अर्थ ये हुआ कोई व्यक्ति कितनी भी कोशिश कर ले, कितने भी पीस प्राइज दे दें, कितने भी यूनाइटेड नेशन स्थापित कर लें, कितने भी यज्ञ तप कर लें, कोई भी इस दुनिया में दुख ख़त्म नहीं कर सकता। अब भगवान कहता है कि ऐसा नहीं है। जो दुख की चीज़ें हैं जिनसे हम छूटना चाहते हैं, मान लो अशांति में से दुनिया छूटना चाहती है, दुख से सब मनुष्य छूटना चाहते हैं, ये लोग संन्यास कर रहे हैं दुख से छूटने के लिए, रोग शोक अकाल मृत्यु, वो बाबा कहता है छूटना चाहते हैं, इसका मतलब वो ओरिजिनल नहीं है। किसी को रोग आता है तो रोग कोई ओरिजिनल स्टेट नहीं है। अगर ओरिजिनल हो तो छूटने का सवाल ही नहीं पैदा हो, आत्मा के अंदर संस्कार ही ना आए मैंने छूटना है। तब बाबा ने कहा ये जो परंपराएं हैं रावण को जलाना इत्यादि, ये कोई शुरू के नहीं है। जब सतयुग था, परमात्मा की बनाई हुई नई दुनिया थी, जिसको वैसे कह ले स्वर्ग था, पैराडाइज था, उसमें क्या ये दुख वगैरह हॉस्पिटल वगैरह थे? ये बाबा ने समझाया दुख का भी लोक है, सुख का भी लोक है, और यहीं पर है।
हाँ, और फिर बाबा कहते देखो श्री कृष्ण के लिए बताते हैं कि गौएं चराते थे और ग्वाले थे आदि।
हाँ।
बाबा कहते ये उनकी बात नहीं है, ये बात शिव बाबा की है, जो कि बाबा आकर के ह्यूमन गौएँ जिसको कहें, उन्हें ज्ञान घास खिलाते हैं, अर्थात उनकी पालना करते हैं।
हाँ, ये जो गाय चराना, गौपाल ऐसे कहा गया है, तो भगवान बाबा कहते हैं कृष्ण जी के लिए नहीं है, मैं परमात्मा हूँ, मैं आकर के ज्ञान अमृत पिलाता हूँ, कहो ज्ञान की घास खिलाता हूँ, जिससे कि मनुष्य आत्मा देवता बनती है। वैसे भी आप देखेंगे कि गाय जो होती है, गाय पानी पीती है या पानी निकालती है? पीती है मुख से तो, लेकिन कई जगह गौ मुख बनाए हुए हैं जहाँ से पानी निकलता है, लोग उसमें शुद्ध पानी समझ के उसमें स्नान करते हैं। तो ये ज्ञान अमृत की बात है, ज्ञान घास की बात है, मनुष्य आत्माओं की बात है।
बाबा आज कहते हैं कि सबसे पहला है अशुद्ध अहंकार,
हाँ,
और बाप कहते हैं देह अहंकार छोड़ देही अभिमानी बनो। बाबा अशुद्ध अहंकार क्यों कहते हैं? अहंकार तो है ही बुरा, लेकिन अशुद्ध अहंकार क्यों कहते हैं?
ऐसा है, ये शब्दों की बात है। एक होता अभिमान, एक होता स्वमान। अब स्वमान भी एक प्रकार की शान है, अपना सेल्फ रिस्पेक्ट। कोई व्यक्ति ऐसे होते हैं उनका सेल्फ रिस्पेक्ट ही नहीं होता, उनमें हीन भाव होता है, वो हर चीज़ में अपने आप को जैसे बिल्कुल अपनी वैल्यू भी जो होती वो भी खो देते हैं। तो भगवान कहता है कि सेल्फ रिस्पेक्ट तो रखो, लेकिन अभिमान नहीं रखो। अभिमान हमेशा अशुद्ध किस लिए कहा कि अभिमान के रूप से, अहंकार के रूप से एक बहुत बड़ा विकार है। किसी के पास कोई अटेनमेंट हो गई, अब मान लो कोई व्यक्ति प्राइम मिनिस्टर बन गया किसी देश का, अब प्राइम मिनिस्टर बनना अच्छी बात है, प्राइम मिनिस्टर के बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी हैं, बहुत राइट्स भी हैं, बहुत सम्मान भी है, लेकिन अब किसी व्यक्ति को इसका अभिमान आ जाए कि मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ, वो ये भी भूल जाए कि मेरे से पहले कई प्राइम मिनिस्टर हो चुके हैं और मेरे बाद भी कई प्राइम मिनिस्टर होंगे, और ये भी पता नहीं कि मैं प्राइम मिनिस्टर अपनी पूरी अवधि भी भोग सकूं। कई प्राइम मिनिस्टर तो पोस्ट के ऊपर ही शरीर छोड़ जाते हैं। तो इस नम्रता के भाव में रहेगा, परंतु उसको ये सम्मान तो रहना चाहिए कि मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ। ऐसा तो नहीं कि प्राइम मिनिस्टर, कई ऐसे भी प्राइम मिनिस्टर हुए हैं, उन्होंने ज़्यादा एक्स्ट्रा ह्यूमिलिटी करके जनता के साथ बसों में सफ़र करना शुरू कर दिया, इत्यादि इत्यादि। अपना असली कर्तव्य भूलकर वो अपने आप को साधारण साबित करने लग गए। इसलिए बाबा कहता है साधारण भी नहीं हो, माननीय हो, लेकिन अभिमान नहीं होना चाहिए।
बाबा की मुरली में आज देवियों को जो काला दिखा देते हैं, उसमें सिर्फ एक काली देवी है ऐसी, तो काला दिखाते हैं, वो एक निशानी है।
हम्म। हम्म।
बाबा ने कहा जो ज्ञान की चिता पर बैठ करके गोरी लक्ष्मी बन जाती है, लेकिन पहले वो काली होती है।
हम्म। हम्म।
तो काली का जो स्वरूप है बड़ा भयानक दिखाते हैं, जीभ निकली हुई, हाथ में शीश माला आदि आदि।
हम्म।
तो ऐसा तो कदापि हुआ नहीं, परंतु इस तरीके से दिखाया गया, वो क्यों?
बाबा कहते हैं कि देखो, हर आत्मा के दो रूप हैं। एक है उसका श्रेष्ठतम रूप, शुद्ध रूप, पावन रूप। एक है फिर उसका नीचे उतरा हुआ, जिसको कहते हैं वाम मार्ग में जाने वाला रूप, जिसमें वो आत्मा पतित हो जाती है। यूँ कहें कि एक पावन रूप और एक पतित रूप। और पावन में भी कई ऐसी आत्माएं जो पावन कर्ता बन जाती हैं, दूसरे को भी हेल्प करती है पावन होने में। कई ऐसी आत्माएं वो पतित बनाने के भी निमित्त बन जाती हैं, खुद तो पतित है ही, लेकिन दूसरों को भी डुबो देती हैं। तो भगवान ने कहा है कि पुरुषों में, देवताओं में श्री कृष्ण के भी दो रूप दिखाए गए हैं, एक श्याम एक सुंदर। और दिखाया गया है कि श्री कृष्ण को पांच सिर वाले नाग ने डसा और वो काला हो गया। ये पांच सिर वाले ना-, नाग जो है, ये काम क्रोध लोभ मोह अहंकार विकार हैं। ऐसे तो नहीं एक ही जन्म में गोरे कृष्ण को डसा और वो काला हो गया, वो उसकी तो डेथ हो जाती है। लेकिन आत्मा के लिए बताया गया है कि जब तक वो आत्मा पावन थी, गोरा थी, तो सुंदर था, फिर शाम हो गया। ऐसे ही शक्तियों में दिखाया गया है, एक गौरा दिखाई गई है, एक काली दिखाई गई है। तो काली का यही बताया गया है कि जो पांच विकार जो थे उनसे जब कोई आत्मा ग्रसित हो जाती है, फिर उसका दूसरा रूप भी है कि उस असुर उसके पाँव में दिखाया गया है कि जब उसने उस असुरों के ऊपर पाँव रख दिया, जीत लिया, फिर वो गौरी बन गई। ये भाव है।
वरदान है कल्याणकारी समय की स्मृति से अपने भविष्य को जानने वाले मास्टर त्रिकालदर्शी भव।
हाँ। हम्म।
जो हो गया वो भी अच्छा, जो हो रहा है वो और अच्छा, जो होने वाला वो और बहुत अच्छा।
हम्म।
कल्याणकारी समय है, बाप हमारा कल्याणकारी है, हम विश्व कल्याणकारी हैं, हमारा अकल्याण हो ही नहीं सकता। और स्लोगन है आज का, समाप्ति के समय को समीप लाना है और संपूर्ण बनने का पुरुषार्थ करो। तो ये थी आज बाबा की 8 मई 2017 की मुरली, जिसमें बाबा ने हम बच्चों को ये कहा कि बच्चे अपने परिवार की अहमियत को बना के रखो।
ईश्वरी फैमिली के हो, भाई भाई की दृष्टि रखो। ब्राह्मण परिवार के हो, भाई बहन के रूप से रहो और अपने घर अकाल तख्त को याद करो जहाँ पर लौटना है। ये समय कल्याणकारी है, कदापि अकल्याण तो हो ही नहीं सकता।
हाँ।
ऐसा वरदान हमें उपलब्ध है। ओम शांति।